हार्दी कभी नंदन व्यूवर्स आपके अपने चैनल स्टॉक स्पार्क ट्रेडर्स में दोस्तों आज हम जिस स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है हिमादरी स्पैश्यालिटी कैमिकल्स लिमिटेड ये कमपनी प्रैमेरली कारबन मिटेरियल्स और कैमिकल्स बनाती है ये इंडिया की नंबर वन कोल पिच मेनुफेक्चरर कमपनी है और एक लौती कमपनी है जो एडवांस्ट कारबन मिटेरियल्स बनाती है जो बैटरिस की मेनुफेक्चरिंग में यूज होते हैं आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे stock में आई इतनी बड़ी तेज़ी के पीछे का reason क्या है और investors इसमें क्या करें future में क्या हो सकते हैं इसके targets जैसे कि हमें ये stock 83 रुपीस के आसपास 8% की तेज़ी में trade करता हुआ नजर आ रहा है जो कि एक stock के लिए बहुत ही बड़ी बात है और last one month में हमें ये stock 48% की तेज़ी करता हुआ नजर आ चुका है ये stock हमने अपनी पिछली वीडियो में कई बार suggest किया है क्योंकि इस company का future हमें बहुत ही जादा strong नजर आ रहा है अब जानते हैं इसमें आई इतनी बड़त की वज़य क्या है Union Budget 2022 में government ने एक battery swapping policy पर announcement की है जिसमें सबसे ज़्यादा focus इस stock में बनता नजर आएगा इस policy के तहत electric vehicle owners अपनी discharged batteries को swap stations पर charged battery से replace कर सकते हैं जिससे battery charge करने में जो समय बरबाद होता था वो बच जाएगा इस policy से electric vehicle battery manufacturing companies को एक push मिलेगा और इंडिया में electric vehicle batteries में use होने वाले advanced carbon materials manufacture करने वाली ये एक lofty company है और हर साल lithium iron battery segment 18% ग्रो करेगा तो obviously ये stock भी ग्रो करेगा तो इस news के चलते हमें stock में काफी बढ़िया तेजी देखने को मिल रही है और long term में भी देखने को मिलेगी तो अब बात करें targets की तो holder इसे 1-2 साल के लिए hold करें और fresh buyers इसे current market price पे buy कर सकते हैं अगर news के अनुसार iron lithium battery business annually 18% ग्रो करता है तो इसके long term targets 180-200 definitely हो सकते हैं अगर short term की बात करें तो ये इस साल में यहां से double हो सकता है तो अगर आप long term investor है तो ये right time है इसे buy करने का ये आने वाले समय में बहुत अच्छे returns दे सकता है तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही मिलते हैं नए वीडियो में नए updates के साथ